नमस्कार, मैं हूं अंशिता। मोदी राज में केंद्रीय जांच एजेंसियों ने तहलका मचा रखा है। जैसे ही कोई नेता भाजपा के लिए मुसीबत बनने लगता है, जांच एजेंसियां उसके लिए मुसीबत खड़ी कर देती हैं। और अगर कहीं किसी राज्य में चुनाव होने वाला हो तब तो पूछिए ही मत। इधर भाजपा की रैली चलती रहती है, उधर ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स के छापे चलते रहते हैं। अब तो पांचवी क्लास के बच्चे भी इन छापों पर हंसने लगे हैं। कहते हैं दिल्ली से अंकल आए हैं, लगता है चुनाव होने वाले हैं। लेकिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन को छेड़ना भाजपा के लिए मुसीबत बन गया। उन्हें मोदी ने केजरीवाल समझा था कि पीछे से एलजी के जरिए खुद फैसले करने लगेंगे, लेकिन स्टालिन ने राज्यपाल को साफ-साफ समझा दिया है कि आप बीजेपी के एजेंट की तरह काम करेंगे तो मुश्किल होगी, बेहतर होगा इससे परहेज करें। लेकिन अब उन्होंने जो किया है वो मोदी के लिए बुरी खबर है। जैसा कि आप जानते हैं, केंद्रीय जांच एजेंसियों की रोज की घिचपिच से परेशान कई गैर बीजेपी शासित राज्यों ने बिना इजाजत उनकी एंट्री पर पाबंदी लगा रखी है। लेकिन अब विपक्षी दलों ने इसकी एंट्री पर बैन लगाने के लिए और कमर कस ली है। तमिलनाडु सरकार में मंत्री सेंथिल बालाजी की गिरफ्तारी के बाद ये मुद्दा ज्यादा गर्मा गया है। उसके बाद से विपक्षी दल एक सुर में मोदी सरकार के खिलाफ हल्ला बोल कर रहे हैं। नतीजा ये हुआ है कि विपक्षी दलों ने जांच एजेंसियों पर नकेल कसने की सामूहिक योजना पर काम करना शुरू कर दिया है। क्या है विपक्ष की तैयारी, इस पर आगे चर्चा करेंगे। पहले तमिलनाडु सरकार का फैसला जान लीजिए। आप जानते ही हैं कि 14 जून को सेंथिल बालाजी की गिरफ्तारी के बाद से राज्य का सियासी पारा गरमाया हुआ है। जगह-जगह विरोध प्रदर्शन भी हो रहे हैं। खड़गे से लेकर केजरीवाल तक हर किसी ने इसे मोदी सरकार की तानाशाही बताया। खैर, आईटी और ईडी तो राज्य में एंट्री कर चुकी हैं, लेकिन अब सीबीआई एंट्री नहीं कर पाएगी, क्योंकि इसके लिए उसे तमिलनाडु सरकार से इजाजत लेनी होगी। राज्य में केंद्रीय एजेंसियों की एंट्री पर बैन लग गया है। अब तक सीबीआई बिना राज्य सरकार की अनुमति के तमिलनाडु में जांच कर सकती थी, लेकिन बिजली मंत्री के गिरफ्तार होने के बाद तमिलनाडु सरकार ने बड़ा निर्णय लिया। अब सीबीआई को किसी भी प्रकार की जांच से पहले अनुमति लेनी होगी। अपने इस फैसले के बाद तमिलनाडु भी अब भारत के उन नौ राज्यों में शामिल हो गया है जहां सीबीआई को बिना राज्य सरकार की अनुमति के जांच का अधिकार नहीं है। उसे Delhi special police establishment act के तहत अनुमति लेनी होगी। अब तमिलनाडु सरकार का फैसला तो आपने जान लिया। अब बात करते हैं विपक्ष की योजना की। तो आपको बता दें कि जैसे ही तमिलनाडु सरकार ने जांच एजेंसी की एंट्री बैन की, बिहार में भी चिंगारी सुलगने लगी। महागठबंधन के नेताओं ने केंद्रीय एजेंसियों पर बैन लगाने की मांग उठानी शुरू कर दी।
इस मुद्दे पर बिहार में भाजपा के नेता और महागठबंधन के नेता आमने सामने आ गए हैं। बिहार में महागठबंधन के सभी दल ईडी और सीबीआई की एंट्री बैन करने की मांग कर रहे हैं और इस बाबत कानून बनाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन भाजपा इसके खिलाफ है और इसे लेकर जुबानी जंग शुरू हो गई है। वैसे विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच बहस और जुबानी जंग छिड़ना कोई नई और हैरानी की बात नहीं है, लेकिन यहाँ सवाल ये है कि जिन राज्यों में जांच एजेंसियों की एंट्री बैन है वहां भी जांच चल रही है, ऐसा कैसे हो रहा है? इसका जवाब भी देंगे। पहले ये जानिए कि किन किन राज्यों में एंट्री बैन है और कब से। तो बता दें कि सीबीआई को राज्यों में बैन करने की शुरुआत हुई साल 2014 से, जब केंद्र में मोदी सरकार आई। विपक्षी दलों ने सीबीआई का दुरुपयोग का आरोप लगाना शुरू कर दिया। इसके बाद 2015 में मिजोरम की तत्कालीन कांग्रेस सरकार देश में ऐसी पहली राज्य सरकार बनी जिसने अपने राज्य में सीबीआई की जांच की सहमति वापस ली। उसके बाद से अब तक 9 राज्यों में अपनी सहमति वापस ले ली है। इसमें पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, केरल, मिजोरम, पंजाब, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ जैसे राज्य शामिल हैं। अब इसी क्रम में तमिलनाडु भी शामिल हो गया है। आपको बता दें कि एनडीए से अलग होने के बाद आंध्र प्रदेश की चंद्रबाबू नायडू सरकार ने 8 नवंबर 2018 को प्रतिबंध लगा दिया था। उसी साल नवंबर महीने में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी ऐसा ही किया। छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने 10 जनवरी 2019 को सीबीआई को राज्य में जांच के लिए दिया गया जनरल कंसेंट वापस ले लिया। वहीं राजस्थान में भी जुलाई 2020 में सीबीआई की एंट्री बैन हो गई और अब 2023 में तमिलनाडु सरकार ने ये फैसला लिया है। इसके बाद उम्मीद है कि बिहार भी इसी राह पर आगे बढ़ सकता है, क्योंकि बिहार में जब से एनडीए की सरकार गिरी और महागठबंधन की सरकार बनी, तभी से जांच एजेंसियों की दिलचस्पी इस राज्य में ज्यादा बढ़ गई है। अब बढ़ गई है या बढ़वा दी गई है, ये तो आप सभी जानते हैं, लेकिन गैर बीजेपी शासित राज्यों ने ये जरूर ठान लिया है कि अब इस बिन बुलाए मेहमान को हम और नहीं झेलेंगे, इसलिए ये कदम उठा रही है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या ये संभव है? तो आपको जानकर हैरानी होगी कि नहीं, बिल्कुल संभव नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर राज्य सरकार इजाजत नहीं दे तो जांच एजेंसियां हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच जाती हैं, क्योंकि इनके आदेश से जांच शुरू हो सकती है। जैसे पश्चिम बंगाल में जब राज्य सरकार ने सीबीआई या ईडी को अनुमति नहीं दी थी, लेकिन बाद में हाई कोर्ट के आदेश के बाद ये जांच हुई। इसी तरह से नारदा स्टिंग मामले या शारदा चिटफंड मामले की जांच का राज्य सरकार ने सीबीआई जांच का विरोध किया था, लेकिन हाईकोर्ट के आदेश के बाद इनकी जांच सीबीआई और ईडी से हो रही है। यानी कार्रवाई तो नहीं रोकी जा सकती, लेकिन इस तरह से गैर बीजेपी शासित राज्यों का एक ही फैसला लेना ये दर्शाता है कि विपक्ष एकजुट हो रहा है। मोदी सरकार के खिलाफ विपक्ष एक ही बोली बोल रहा है। यानी कहा जा सकता है कि भले ही जांच एजेंसियों की कार्रवाई ना रुके, लेकिन मोदी सरकार पर दबाव तो बढ़ ही रहा है कि 2024 में तस्वीर कुछ और हो सकती है। बीजेपी ये ना सोचे कि मुकाबला बेहद आसान है, क्योंकि विपक्ष एकजुट होगा तो मुकाबला तो कठिन होगा ही।
वापस लौटते हैं अपने मुद्दे पर, तो अब नौ राज्यों में जांच एजेंसियां बिना राज्य सरकारों की इजाजत के एंट्री नहीं कर पाएंगी। अब सभी की निगाहें टिक गई हैं बिहार पर कि नीतीश और तेजस्वी कब ये फैसला लेते हैं, क्योंकि विपक्षी पार्टी के नेताओं में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को छोड़कर बहुत कम ऐसे नेता हैं जिनके दल में अभी तक ईडी या सीबीआई ने दस्तक नहीं दी है। आप जानते ही हैं, बिहार में लालू प्रसाद यादव के परिवार में तेज प्रताप यादव को छोड़कर परिवार के लगभग हर सदस्य के खिलाफ ईडी या सीबीआई जांच हो रही है। यही वजह है कि महागठबंधन के नेताओं ने मांग तेज कर दी है। अब मोदी सरकार के खिलाफ एकजुट होते विपक्ष को देखकर लोग बातें कर रहे हैं कि ये तो बस शुरुआत है, आने वाले दिनों में ये मुद्दा भी गर्म होगा और सियासत भी, और 2024 के चुनाव तक तो आर पार की लड़ाई छिड़नी तय है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।